सर जिसको ये सूत्र समझ में आ गया ना उसके जीवन में कुरांती होने से कोई रोक ही नहीं सकता भारत में एक बड़ी प्यादी परंपरा है त्याग और तपस्या सक्रिफाइस एंड पैनेंस लेकिन त्याग मतलब यह नहीं भिकमंगे हो जाओ अपना घर्दान कर दिये अपनी काली दान कर दिये अपना सारा पैसा दान कर दिये भीग मांगने लगे वह मूर्खता है हां मोटिवेशन नहीं नो मोटिवेशन बदलो सेल्फ ट्रांस्वर्मेशन करो तपस्या करो चमखने के लिए तापमान सहना पड़ेगा साथ त्याग बिना तपस्या के संभव ही नहीं है पूरे दुनिया आपकी भारत में एक बड़ी प्यारी परंपरा है त्याग और तपस्या सर इतनी प्यारी परंपरा है इतनी प्यारी त्याग सेक्रिफाइज एंड पैने इन्स सर बड़ी प्यारी प्रकृरिया बड़ी प्यारी लेकिन मैंने फिर कहा उल्टा कर दिया हीरा बड़ा प्यारी चीज है सर कोईला यह ही सर वो हीरा कोईला है लेकिन जब वो 35 degree 100 degree celsius temperature झेल लेता है चमकने लगता है सर और इस temperature को सब को जहिलना पड़ेगा सर चमकने के लिए तापमान सहना पड़ेगा सर कोई रास्ता ही नहीं है सर लेकिन मजब होता है सर मैंने कहा ना अगर direction मिल जाए दिशा मिल जाए मजब होता है सर एक खेल चुरू होता है जीवने बड़ा प्यारा सर एक बड़ा प्यारा खेल चुरू होता है आंत्रिक युद्ध चुरू होता है आप दो भागों में बढ़ जाते हैं एक पुराना आवा दोजा एक नए आवा दोजा और दोनों में लड़ाई होती है पुराना आवा दोजा कहता है शराब पीलो दो घूट क्या बुराई है नया कहता है कि शराब पीओ गयार जब तुमको पता है कि ध्यान उससे बड़ी शराब है और लवाई होती और आप दोनों को देखते हो ऐसे उन दोनों को देखना ध्यान एसर त्याग और तपस्या त्याग और तपस्या अब अब धर्म के दो विश्लेशक है एक प्रीष्ट एक संथ सेंट यह प्रीष्ट कौन है यह हर धर्म का स्कूल टीचर है बस इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं यह हर धर्म का स्कूल टीचर है यह संथ कौन है यह हर धर्म का साइन्टिस्ट है इसलिए जब भी कोई समाज पुरोहितों के कबजे में आ जाता है तो उसकी बड़ी दुरदशा होती है दोनों की उटिलिटी है सर लेकिन उनका स्थान बड़ा उचा है हर धर्म के दो विसलेशक होते हैं एक पुरोहित प्रीस्ट हर धर्म के हिंदूों के पुरोहित हैं मुसल्मानों के पुरोहित हैं क्रिश्चिनों के पुरोहित हैं यह सिर्फ स्कूल टीचर हैं बस इस से ज़्यादा कुछ भी नहीं इनको पता सब कुछ हो गा इनकी मेमरी बहुत स्टॉंग होगी ये रटे हुए होगे, इनको सारे गरंत पता होगे और हिब्रू में बोलेंगे, आर्भी में बोलेंगे संस्कृत में बोलेंगे, और महाल बना देंगे एक दम से मैजॉरिटी मैजॉरिटी इनके पीछे चलेगी इनके पीछे माइनॉरिटी यहां जो है आउटर फीचर में बड़ा महत तो होता है आउटर बाहर से यहां इंटर्नल अब पुरोहित जो है पुरोहित इसके लिए त्याग बाहरी है बाहरी बाहरी त्याग है बाहरी इसका हर काम आउटर है तो इसके लिए त्याग क्या है धन इसका सारा काम बाहरी है यह जब तुम से कहेगा त्याग का तो कहेगा धन आप कहोगे यार इतनी मुश्कल से कमाया धन और दान कर दे और इसके लिए तबस्य क्या है? नाला कि एक माला पकड़ लो और फेर तरह जुए के एड़ब बैटाओ वहां भी फेर लो शराब के एड़ब बैटाओ वहां भी फेर लो सब बाहरी, सब बाहरी इसलिए जितने लोग इनके पीछे चलते हैं उनको रिजल्ट नहीं मिलता सिफर में रहते हैं लेकिन जब आप इनके पास आओगे संथ ओह संथ जब आप संथों के पास आओगे यहां बाहरी चीजे नहीं है, अंदुरूनी चीजे है संथों के पास बाहरी चीजे नहीं है अंत्रिक अब सेंसेस पे एक आदमी एक्स यह सेंसेस पे जी रहा है सेंसेस पर पांच इंड्रिया हैं तंग, स्किन, एर्स, नोज, आईज, एक्स, कि मूलने आपन पांच इंड्रिया है पांच इंड्रिया है 5 कामें इंड्रिया है यह फांच वाइफ सेंसजीङ और पत्च्श फाल तक 25 Saturday Ten तक आप इनके साथ रहे और यह अपने बास का हुकम पालंग करती रही यादि माइड इनको बास स्माइड और माइन्ड का एक बड़ा प्यारा फीचर है हैबिट, आदत माइन्ड के इसे फीचर को ध्यान में रखकर एक बहुत बड़ा समाज कोशिश करता है संसकार देने का अच्छी चीज़ है अच्छी चीज़ है जिंदगी को इसमूथ में आदत कि तो लगबग सभी धर्म हिंदुओं ने मख्ठ इस्थापित किये मसल्मानों ने मदर्सा बनाया बचपन से बचपन से यहां बचपन से बच्चे लिया या Casey बचपन से यह बड़jun का एडिमीशन नहीं होता बच्पन से और बच्पन से उन्हें एक विशेश तोर तरीके का संस्कार दिया जाता है कि लेकिन मैंने आप से कहा कि संस्कार जीवन को सरल बनाता है कि महान नहीं बनाता अगर सिर्फ संस्कार से लोग महान बनते तो यह सारे मट और मदर्शा के बच्चे सारे आईएस होते, PCS होते, इन्में से कुछ होते हैं, ऐसा नहीं है, कुछ अपवाज, नहीं तो यह सारे, अगर सिर्फ संसकार लोगों को महान मनाते, तो सारे यहां के बच्चे ही बड़े-बड़े अधिकारी होते, बड़े-बड़े सेवादार होते, मंत्री होते, प्रैमिनिस होगा, आपके हाँ जो पुरोहित पूजा कराने आता होगा, बड़ा संसकार ही, बिना नहाय खाना नहीं खाएंगे, दूसरे के हाथ का बना हुआ खाना नहीं खाएंगे, यह नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे, तो कभी-कभी आपके मन में हो सकता है, आता हो, यार इतना पालन करने के बाद यह स्तर क्यों संस्कार जिन्दगी को सरल बनाते हैं तो महान क्या बनाते है तो महान क्या बनाते है वह महान बनाती है साधना अब यह क्या है साधना अब यह क्या है साधना अब यह पांचों इंद्रियां आपकी 25 साल की हैबिट है इनकी हैबिट अब जबान को आम बहुत पसंद है और करेले से नफरत है नफरत क्यों है सर नफरत क्यों है आदत नहीं है आप दोगो जिन्दगी में जितनी मीठी चीज़े है उनसे बड़ा लगाओ है और नुकसान बहुत करती है तो अब त्याग केस का करना है स्वाद का स्वाद का त्याग करना है कैसे कहने के कहके स्वाद का त्याग करना है तो स्वाद का त्याग करेंगे तो क्या होगा सेहत कि ट्याग को लेकिन त्याग का सीधा सम्मंद्य तपस्या से त्याग सिर्फ कह करने हो सकता तपस्या करना पड़ेगी यह तपस्या करना पड़ेगी मतलब मलग जब आप भोजन करने बैठें आपको तुरंत अपनी सांसों पर आना पड़ेगा और यह प्रकिरिया कम से कम 21 दिन चलेगी कम से कम प्याग बिना तपस्या के संभव ही नहीं है कि 95% लोग इस दुनिया में त्याग करना चाहते हैं बहुत सारी चीज़ों का लेकिन वो तपस्या का सद्धान्त नहीं जानते हैं कि इन इंद्रियों का त्याग करना है नींद बड़ी प्यारी चीज बहुत ही प्यारी कि और आज कल लोग ऑघंटैंद जस घंटैंवरा घंटैंसोते हिसी वज़ए कि मेजारिटी लोग़ों की नींद पूरी ही नहीं होती गैद तूती रहते हैं बीच बीच में कि इतनी अंदर आष्टिरता है पहले ऊजल्दी आती नहीं कि पहली वार तो जल्दी आती ही नहीं रात भर करवट इदर उदर लेते रहते हैं कि मन ऐसे चलता रहता है ऐसे एक साइड में मन चला पहले साइड में कि आईस बन गए मंत्री जी की बेटी शादी हो गई पूरा गाउं सामने आके सर जुका दिया तो खुब चौड़ों के लेटे हैं और फिर मन पलड़के दूसी तरफ चला रहता है कि आईस नहीं बन पाए मावा भगा दिये भीग मांग रहे हैं तो शुकूर के लेट गए ऐसे काफी देर तक रात में प्रकरिया चलती रहती है कि आजकल लोग ठक कर सोते हैं मेज़ॉरिटी आजकल लोग अपनी नीन से नहीं सोते हैं कि लेटे नीन आ गई ठक कर कि भाईया रात बर इदर उदर पलड़ते रहे और पता नहीं कब नीन आ गई नीन बहुत इंपोर्टेंट चीज है सर अगर गहरी आ जाए फुल फ्लजड़िड तो पांच घंटे बहुत है छे घंटे तो बहुत ज्यादा है अगर भ्योशी की नीन आ जाए छे घंटे बहुत ज्यादा है नीन नीन का त्याग होगा तो जागरण मिलेगा संसकार से जो चीजे होती है वो हैबिच्वल बनाती है आदमी को कि मौलाना साहब दो वज़े की नवास पढ़ने जाते है विच्वल है लेकिन साधना क्या करता है ध्यान का करता है कि आपकी जो इंटर्नल एनर्जी है उसको कनवर्ज करना शुरू कर देता है और उससे आपके अंदर ताकत का संचार होने लगता है आप इंटर्नली पावर्फुल होने लगते हैं जिसने भी इंद्रियों को छोड़ा सेंसेस को उसको साधना करनी पड़ी और जिसने सही डिरेक्शन में किया बुद्ध ने महवीर ने दादू ने नानक ने राइदास ने तो उनको कॉंशिस मिल गई चैतन ने और जिसको भी चैतन मिला वो महान हो गया त्याग किसका करना है सेंसेस का लेकिन त्याग के साथ तपस्या साधना करनी पड़ेगी ध्यान करना पड़ेगा अगर आप बिहोशी का त्याग करें बहुशी बहुशंख्यक लोगों को है सर नहीं तो इतना आसान है सिगरेट पीना पैकेट पर लिखा हुआ है सिगरेट स्मोकिंग इस डेंजरेस तु एल्थ पहली लाइन दूसरी स्टेच्वरी वार्निंग में लिखा हुआ है तोबैको में कॉज कैंसर तीसरी बात लंग्स की फोटो बना दिये तीन तीन चीज तीन कोई विटामिन नहीं कोई यूसफुल चीज नहीं यह भी होशी नहीं है भी होशी का मतलब यह नहीं सिर्फ आख बंद करके भी होशी आख खुली होकर भी विखोशी होती है वो बड़ी अजीब सी विखोशी है 98% को एहसास ही नहीं होता कि वो विखोश है विखोशी का त्याग और होश की उपलब्दी होगी लेकिन इस लेकिन एक त्याग के साथ यही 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 सिर्फ त्याग नहीं तपस्या भी बैठना पड़ेगा सर सांसों को देखना पड़ेगा आप सिग्रेट लीजे इसा कसमत खाई है कि अब मैं सिग्रेट की दुकान की तरफ देखूंगा नहीं अब मैं सिग्रेट की दुकान की तरफ जाओंगा नहीं ना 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 न ना ना ऐसे कर दो कि अब मंदर बगया कसम खा लिए कि आज से संकर जी की भोलेणार नात के सर पर हात रहके कसम खार रहें जो एक शिग्रेट पी ले यह सब से कुछ ना होगा शिग्रेट रख लीजे वरनमें और जैसे ही तलब एक्षा तो होती नहीं तलब सानसों प्याये है कि तो और सानसों प्याये है ऊहँलो डीप सास अंदर ले यााइज यह यह आपके विल पावर की टपस्य तैंक पतलब विल्पावर की जांच तो वो जो तलब अंदर उठ रही है वो उतने समय में परिवर्थित होगी सर बदलेगी तो त्याग जो है त्याग त्याग साक्रिफाइज और तपस्या त्याग किसका मैंने कहा स्वात का लेकिन इस त्याग और तपस्या के बीच में छिपी हुई चीज है साधना उसी को हम ध्यान कहते हैं हुआ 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 है यह किसी को दिखाई नहीं पड़ेगी और यह कंवर्ट होकर आपको सेहत दे देगी आपकी अंदुरुनी ताकत बढ़ गई आपके अंदुरुनी ताकत बढ़ गई बिहोशी का त्याग भागना नहीं है आपका होश बढ़ गया जब भी तुम त्याग करोगे और साधना करोगे तो बदले में कोई बड़ी चीज मिलेगी यह नियम है और इस नियम का कोई अपवाद नहीं है इसे नियम को पालन किया कि प्रभूराम यह कि लिए तो त्याग किया किसका राजडडी का पर लेकिन आइसा नहीं त्याग करके चले गए कि कभी नहीं आएंगे कभी नहीं ली आएंगे कभी बैठKS बैठेंगे वमारा दने मेंOh reward प्रभुराम के जो राजगद्धी का त्याग है थ्रोन, थ्रोन और भगवान के बीच ये है साधना और ध्यान. तुम एक-एक करकर, एक-एक, एक डायरी बनाओ, डायरी, और जितनी चीजें तुम्हारी इंद्रियों से जुड़ी हुई है, जो तुम्हें लगता है कि तुम्हारे विकास में बाधक है, उनको छोड़ो, एक-एक चीज, किसके दवारा छोड़ो, इसके दवारा, जबर्दस्ती मत छोड़ो, जबर्दस्ती मत छोड़ो, जबर्दस्ती छोड़ोगे, तुम्हें कुछ भी फाइदा नी होगा, कुछ भी नहीं मिलेगा क्योंकि आंतरिक रूप से कोई परिवर्तन होगा ही नहीं जवदस्ति मत छोड़ो एक-एक करके इंद्रियों से संबंदित व्यसनों से संबंदित एक-एक करके टार्गेट बनाओ और त्याक करो पर साथना भी करो कि वो चीजें तुम्हारे सामने रहें भागना नहीं है कि हम नॉन्विच के रेस्टोरेंट में नहीं जाएंगे बिलकुल जाएंगे हम शराब की दुकान के सामने सानी गुजरेंगे एकदम गुजरेंगे हम तो बियर बार में भी जाके वैठेंगे त्याक करो और साधना बढ़ा दो ध्यान बढ़ा दो जागनर बढ़ा दो बस वो जो तुम्हारी चीज है वो कनवर्ट हो जाएगी पुरानी छूड याएगी एक नहीं उससे अच्छी मिल जाएगी पुरानी छूडल ने जाकी और एक नहीं उससे अच्छी मिल जाएगे और ऐसे धीरे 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 इतनी आंत्रिक ताकत विक्सित होती चली आएगी कि तुम्हें बाहर किसी मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी त्याग बिना साधना के निरर्थक है वो जबरदस्ती है वो अंदर कुछ भी परिवर्तन नहीं करेगा वो बाहर से ये शो करेगा कि बहुत बच्छा आदनी है बहुत धार्मिक आदनी है बहुत संसकारी आदनी है लेकिन अंदर कुछ परिवर्तन होगा ही नहीं और बिना अंदर परिवर्तन हुए बाहर कभी कोई अचीब्मेंट नहीं होगी इसलिए जो व्यक्ति इसका पालन करता है उसके लिए भारतिय संस्कृति में एक बड़ा विशेश शब्द है महवीर यहर आदनी के बस की बात नहीं है सर जैनों के स्वामी तो हैं है महवीर जी हनुआन जी को भी हनुआन जी को भी महवीर कहा गया निरंतर राम का स्मरण करना निरंतर त्याग इंद्रियों से संबंधित वस्तुओं का त्याग के साथ तपस्या ध्यान प्रतेक चीज़ पर कितना ताइम लगेगा एक अच्छी स्थिति में आने के लिए कम से कम छे महीन लगे हैं इसलिए परिवर्तन की जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वह धैर है हां मोटिवेशन नहीं नो मोटिवेशन बदलो सेल्फ ट्रांस्वर्मेशन करो तपस्या करो त्याग करो त्याग किसका अपनी वृत्तियों का का त्याltय पाइसे का नहीं कि अपने घरका पैसे त्याइया के स्वह एक यह इथैक्र कर दिया वो व्ह सब्सक्रीन 받म पहलाने कि अपनी अपनी मकान कि सगे लिये अपनी कर दो त्यांने दिया कर दिया वो भिकमंग ऑनकि लिए व पागल पने कि वहां आदर्श कौन राम साधना में आदर्श कौन भग्वान शंकर तो एचीवमेंट किसकी कृष्ण जैसी पूरे दुनिया आपकी बहले आप ग्वाले के घर में पाले गए है तो क्या वरक पड़ता है लेकिन राम और शिव के गुण अगर आपके अंदर आ गए राम का कौन सा त्याग और तपस्या शिव का कौन सा सन्यासी कौन है भगवान अब जिस पैदा हम सब हुए इंद्रियों पे सेंसेश पे हमारा बीस साल तक सामना रहा सेंसेश से और बीस साल जिसके साथ रहेंगे न सर तो उससे मोह बढ़ जाएगा अनुराथ बढ़ जाएगा सर उसको छोड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा सर तो जिन्होंने भी सेंसेश को छोड़ दिया और कॉंशियस पे जीने लगे हमने उन्हें भगवान माल लिया कि बहुत बड़ा काम कर डाला यार जिन्होंने भी इस देश में जिन्होंने भी सेंसेश का त्याग करके मतलब छोटी चीज को छोड़ कर इसलिए इस देश की प पाईसा दान कर दिया भीग मांगने लगे वो मूर्खता है मैंने कल आप से कहा था ना कि बहादुरी में और पागलपन में थिन लाइन दिफरेंस है कुछ वर्ड है दुनिया में इसका त्याग इसका राम ने राज्य का त्याग किया अरे बहुत बड़ा त्याग कर दिया कोई बड़ा त्याग नहीं किया क्योंकि जब वो लोटे तो भगवान बन के लोटे जब भी आप किसी छोटे चीज का त्याग करेंगे और उससे बड़ी चीज की उपलब्धी होगी तो आप स्वभाविक तोर पर महान बनेंगे